Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो गाइज़ ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर ट्वेल्व है। एंड दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड वीडियो पसंद आया करे तो लाइक भी कर दिया करो। सो गाइज इस पार्ट के स्टार्ट में हमें एक न्यू एंट्री दिखाई जाती है एक पर्सन की जिसका नाम यहाँ पे सुनडोंग है। और गाइज ये ना मेडिकल इक्विपमेंट एजेंट है। इसका ना काम अच्छा नहीं चल रहा होता है और सारे लोग इसको मना कर रहे होते हैं। फिर ये डियान फैन ग्रुप में भी जाता है अपने इक्विपमेंट सेल करने के लिए, लेकिन वहाँ पे भी इसे मना कर दिया जाता है। फिर ये ना फ़ोन पे बात कर रहा होता है येन से, क्योंकि ये ना शाओ शाओ से काउंसलिंग ले रहा होता है। तो येन इसे कॉल करके बोलती है कि मिस्टर लिन चिन ना नेक्स्ट वीक खाली हैं, तो क्या आप उनसे काउंसलिंग करवाएंगे शाओ शाओ की जगह? लेकिन ये फ़ोन पे बोलता है कि नहीं, मुझे तो शाओ शाओ ही पसंद है, मैं उन्हीं से काउंसलिंग करवाऊंगा। उसके बाद गाइज ये वाली बात सुन लेते हैं मिस्टर फैन, और जिन्हें शाओ शाओ का नाम सुनते ही जेलसी होने लगती है।
फिर वो
इस बंदे को अंदर बुलाते हैं। अब आगे कहानी वहीं से स्टार्ट होती है जहाँ पे येन जी ना हिप्नोसिस में थी। वो सारी चीजें बता रही होती है कि ये सब कुछ उसने जानबूझ के किया था। वो शाओ शाओ से पहली बार टकराई भी जानबूझ के थी और उसने पीचेस भी जानबूझ के उस रूम में लगाए थे। वो आगे कुछ बताती इससे पहले ही वो डर के बाहर आ जाती है हिप्नोसिस से। लिंचन कहता है कि ऐसा क्या देख लिया जो इतना डर गई तुम। वो वहां से बहाना बना करके ना जाने लगती है। उसे बाहर ना शाओ शाओ खड़ी हुई दिखती है। शाओ शाओ उसे सीसीटीवी कैमरा की फुटेज दिखाती है जिसमें साफ दिख रहा था कि इसी लड़की ने शाओ शाओ के घर के बाहर गिफ्ट रखा था। उसके बाद हमें ये भी बताया जाता है कि ये जो क्लिप वायरल हुई थी शाओ शाओ की, वो इसी लड़की ने वायरल की थी। इवन ये क्लिप इसी के पास थी और इसी ने सनरुई को वो क्लिप दी थी। इन शॉर्ट अगर बात की जाए तो ये सारा कांड इस लड़की ने ही किया था। अब ये लड़की ना शाओ शाओ से माफी मांगने लगती है, उसे समझाने लगती है, लेकिन शाओ शाओ इससे कहती है कि मुझे समझाने की कोई भी जरूरत नहीं है, अगर तुम्हें माफी मांगनी है ना तो जाकर के सनरुई से मांगो जो तुम्हारी वजह से फंस चुकी है, और जाकर के अपना गुनाह कबूल करो। शाओ शाओ इसे समझाती भी है कि तुम किसी और की तरह बन के ना कभी भी प्यार और फ्रेंडशिप हासिल नहीं कर पाओगी, तुम्हें खुद ओरिजिनल रहना पड़ेगा, तभी लोग तुमसे प्यार करेंगे और फ्रेंडशिप भी करेंगे। अभी नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे लिंचन और शाओ शाओ जब ऑफिस पहुंचते हैं तो ये सब लोग तो मिस्टर निंग के घर पे ना हॉटपॉट पार्टी करने की प्लानिंग कर रहे होते हैं। ये लोग मिस्टर लिन से भी पूछते हैं क्या तुम हॉटपॉट पार्टी में आओगे, तो वो मना कर देता है, और इवन शाओ शाओ से भी पूछते हैं तो वो भी मना कर देती है। तो इन लोगों को लगता है कहीं ये लोग साथ में डेट पे तो नहीं जाने वाले हैं। तो शाओ शाओ कहती है कि नहीं, उसे एक पपी का ध्यान रखना है। उसके बाद यान बोलती है कि वो पपी मेल है या फिर फीमेल है, और इधर हमारे लिंचन के एक्सप्रेशन देखने वाले होते हैं। अब इन सभी लोगों को ना सुपर मार्केट में शॉपिंग करते हुए दिखाया जाता है हॉटपॉट की, और इधर लिंचन और शाओ शाओ भी ना इसी सुपर मार्केट में सामान खरीदने के लिए आए होते हैं। अभी तो ये लोग एक दूसरे से नहीं टकराते हैं, लेकिन लिंचन और शाओ शाओ ना एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। अभी शाओ शाओ का फोन भी लिंचन के पास ही था, तो शाओ शाओ के दिमाग में ना एक शरारत सूझती है। शाओ शाओ ना अनाउंसमेंट कराने लगती है कि मिस्टर लिंचन आप जहाँ भी हैं आप काउंटर पे आ जाइए, क्योंकि आपकी दादी माँ आपका इंतजार कर रही हैं। ये अनाउंसमेंट बाकी सब लोग भी सुन लेते हैं और उन्हें पता चल जाता है कि लिंचन यहीं पे है, और लिंचन को भी समझ में आ जाता है कि शाओ शाओ का फोन उसके पास था, इसलिए शाओ शाओ ने ही ये हरकत की है। इधर निंग भी लिंचन को मैसेज कर देता है अगर तुम भी सुपरमार्केट में हो तो चलो साथ में हॉटपॉट की पार्टी करते हैं। इधर लिंचन जब शाओ शाओ को काउंटर से लेने के लिए जाता है तो वो शाओ शाओ को लेकर के ना एक रूम में छुप जाता है, क्योंकि उसे पता चल जाता है कि ये लोग हमें ढूंढ रहे हैं। फिर निंग भी इन्हें ढूंढते हुए ना काउंटर पे आता है। वो काउंटर पे आने के बाद ना लिंचन को कॉल मिलाता है और उसे ना लिंचन की रिंगटोन सुनाई दे जाती है रूम से। अब उसे तो समझ में आ जाता है कि लिंचन किसी और के साथ नहीं, शाओ शाओ के साथ ही होगा। फिर वो रूम के अंदर जाता है एंड गेट को बहुत तेज से प्रेस करता है ताकि इन लोगों को पता चल जाए कि निंग यहाँ पे आया है। उसके बाद ना गेट पे नॉक करते हुए जाता है कि अब मैं ना यहाँ से जा रहा हूँ। फिर निंग के जाने के बाद ना लिंचन भी बाहर आता है और इनसे नॉर्मली मिलता है। उसके बाद यान पूछती है कि आपकी दादी माँ कहाँ है। लिंचन कहता है कि उन्हें आराम करना था इसलिए वो घर पे चली गई हैं। तो ये सारे लोग कहते हैं कि फिर तो अब आप हमारे साथ हॉटपॉट पार्टी में चलने ही वाले हैं। फिर निंग कहता है कि तू चिंता मत कर, मैं तेरी दादी माँ से पूछ लेता हूँ कि तू हमारे साथ जा सकता है या नहीं, मेरे पास ना उनका वीचैट नंबर है। और उसके बाद वो मैसेज करता है कि दादी माँ लिंचन हमारे साथ हॉटपॉट की पार्टी पे जा रहा है। और ये मैसेज ना सीधे शाओ शाओ के पास जाता है, जिससे शाओ शाओ को पता चल जाता है कि निंग को सब कुछ पता चल चुका था। फिर ये सभी लोग ना लिंचन को अपने साथ ले आए होते हैं हॉटपॉट की पार्टी पे एंड ये सभी लोग लिंचन को वहाँ से जाने ही नहीं देते हैं। उधर शाओ शाओ जो होती है वो अकेले ही हॉटपॉट एंजॉय कर रही होती है एंड काफी ज्यादा मजे कर रही होती है। बेचारा लिंचन वो शाओ शाओ के साथ डिनर करना चाहता था लेकिन वो यहाँ पे फंस चुका था और शाओ शाओ तो अकेले ही इंजॉय कर रही थी। लिंचन ना चोरी चोरी यहाँ से जाने की कोशिश करता है लेकिन निंग उसे रोक लेता है और कहता है कि सच सच बताओ तुम्हारे और शाओ शाओ के बीच में क्या चल रहा है। लिंचन कहता है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं चल रहा है। निंग कहता है उसे जानने का पूरा हक है, कहीं ऑफिस में ऑफिस रोमांस तो नहीं चल रहा है। लिंचन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, हम लोग तो बस साथ में रह रहे हैं। निंग कहता है तुम लोग साथ में रहने तक आ गए हो और अभी भी तुम्हारे बीच में कुछ भी नहीं चल रहा है। लिंचन कहता है मैं तुझसे भीख मांग रहा हूँ यार, मुझे जाने दे। तो निंग कहता है कि अभी तो तुम्हारे बीच में कुछ हुआ भी नहीं है और शाओ शाओ ने कर्फ्यू अभी से लगा दिया है घर पे। और फिर नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है क्योंकि अब सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है तो शाओ शाओ अपना बैग पैक कर रही होती है वापस अपने घर जाने के लिए। यहाँ पे शाओ शाओ का मन तो बिल्कुल भी नहीं होता जाने का और लिंचन का मन भी नहीं होता उसे भेजने का। शाओ शाओ कुछ ना कुछ बहाना बना ही रही होती है कि उसका ये सामान रह गया कि उसका वो सामान रह गया। फिर लिंचन भी ना आगे बढ़ के उसका हाथ पकड़ लेता है और उससे कहता है कि मत जाओ। शाओ शाओ दो मिनट के लिए रुक जाती है। फिर लिंचन कहता है कि बाहर ना मौसम खराब है, आज बारिश हो सकती है तो तुम कल चली जाना। बस फिर होना ही क्या था, हमारी शाओ शाओ तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और वहीं पे रुक जाती है। नेक्स्ट डे ना लिंचन को शाओ शाओ के रूम से कुछ आवाज़ें आने लगती हैं। फिर वो सुनते सुनते ही शाओ शाओ के रूम में जाता है तो पता चलता है कि शाओ शाओ तो सन की हेल्प कर रही है येन को पटाने में। फिर लिंचन को पता चल जाता है कि शाओ शाओ सिर्फ सन से बात कर रही है और किसी से बात नहीं कर रही है, तो वो वहाँ से जाने लगता है लेकिन सन उसे रोक के ना उसकी भी हेल्प मांगने लगता है। ये दोनों लोग मिल करके ना सन की हेल्प कर रहे होते हैं लेकिन ऐसे लग रहा होता है ये अपनी ही कहानी सुना रहे हैं। ये बताते हैं कि पहली बार ना तुम कुछ अलग अलग चीज़ें करो उस पर्सन के आगे ताकि वो तुम्हें नोटिस कर ले, वैसे ही जैसे शाओ शाओ ने की थी और यहाँ पे लिंचन ने उसे नोटिस किया था। फिर लिंचन कहता है कि तुम ना उस पर्सन के आगे कंटिन्यूअसली जाते रहो और उसे सिग्नल देते रहो, बिल्कुल वैसे ही जैसे शाओ शाओ लिंचन को देती है और लिंचन शाओ शाओ को। शाओ शाओ ये भी बताती है कि तुम उसके आगे ना कुछ ज़्यादा गलत सिग्नल मत देने लगना क्योंकि वो साइकोलॉजी की स्टूडेंट है, एक बार में तुम्हें पकड़ लेगी। लिंचन तो यहाँ पे जितनी भी टेक्निक बता रहा होता है वो सब कुछ ना शाओ शाओ को देख करके ही बता रहा होता है। फिर लिंचन ना शाओ शाओ के बाल हटाते हुए बड़े ही प्यार से बताता है कि जब हम लोग प्यार में होते हैं तो हम लोग एक अलग स्टेट के हिप्नोसिस में होते हैं और शाओ शाओ भी शौक होती है लिंचन के ऐसे एक्शन से। फिर लिंचन कहता है कि आई कॉन्टैक्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जब उस, तुम उसकी आंखों में देखोगे ना दो मिनट से ज़्यादा तो वो सोचेगी कि तुम उसके लिए ना कुछ ना कुछ फील करते हो।
शाओ कहती है कि ऐसा ज़रूरी नहीं है। फिर लिंशन उसे अपनी तरफ खींचता है एंड उसकी आंखों में देखने लगता है एंड उसके बाद जब शाओ शाओ पीछे हटने लगती है तो वो ना उसको डायरेक्टली किस कर लेता है। फिर हमें नेक्स्ट सीन में शाओ शाओ को लुलू के घर पे दिखाया जाता है, जहाँ पे शाओ शाओ बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है और लुलू उससे बोलती है कि अभी तो तू लिंशन के यहाँ पे रुकने के बहाने ढूंढ रही थी और तू अचानक से मेरे यहाँ पे आ गई, क्या तुम लोगों के बीच में झगड़ा हुआ है? शाओ शाओ उसे कुछ भी नहीं बता रही होती तो लुलू बार बार पूछ रही होती है। लुलू कहती है कि अगर मिस्टर लिंचन से ना कुछ गलती भी हुई है तो तू उसे माफ़ कर दे, क्योंकि मिस्टर लिंचन को ना समझ में नहीं आता लड़कियों से बात कैसे करें। शाओ शाओ कहती है कि जितना सीधा तू ना लिंचन को समझ रही है उतना सीधा वो है नहीं। फिर शाओ शाओ बताती है कि लिंचन ने उसके साथ क्या हरकत की है। लिंचन ने उसे किस कर लिया एंड जब शाओ शाओ किस बैक करने के लिए गई ना तो लिंचन ऐसे बिहेव करने लगा कि कुछ हुआ ही नहीं है। अब लुलू पूछती है तो किस करने के बाद मिस्टर लिंचन ने क्या कहा? शाओ शाओ सोचने के बाद बोलती है कि कुछ कहा ही तो नहीं, यही तो बड़ी वाली प्रॉब्लम है। लुलू बोलती है वो लगते तो नहीं है ऐसे पर्सन। शाओ शाओ कहती है कि मुझे ना पहले कन्फेशन चाहिए था, लेकिन उसने अभी तक मुझे कन्फेस ही नहीं किया है। इसके बाद ये दोनों लोग ना हंसने लगती हैं और इधर लिंशन शाओ शाओ के जाने के बाद ना उसे पूरा घर खाली खाली लग रहा होता है और उसे ना शाओ शाओ की याद आने लगती है। उसके बाद तो वो ना शाओ शाओ के आर्टिकल्स निकाल निकाल के ना पढ़ने लगता है। नेक्स्ट डे ना लुलू की कॉमिक का बुक साइनिंग इवेंट होता है, जहाँ पे उसका एक फैन आता है एंड वो ना उसके कंधे पे हाथ रख के फोटो खिंचवाने लगता है। लुलू अनकंफर्टेबल फील करती है। इतनी देर में ना निंग आ जाता है, उस बंदे को लुलू से हटाता है और कहता है फोटो खिंच गई ना तो चलो अब जाओ यहाँ से। फिर निंग की केयर देख के ना लुलू भी ब्लश करने लगती है और निंग कहता है कि मुझे भी ऑटोग्राफ मिलेगा क्या? फिर इधर ना सुनडोंग को दिखाया जाता है, जिस बंदे को इस एपिसोड के स्टार्ट में दिखाया गया था। वो ना यहाँ पे शाओ शाओ से काउंसलिंग कराने के लिए आता है, लेकिन वो शाओ शाओ से कहता है कि मुझे नहीं लगता कि तुम काउंसलिंग मेरी सही से कर पा रही हो, तो मैं चाहता हूँ कि तुम ना मुझे मिस्टर लिंचन को ट्रांसफर कर दो। एंड ये सब कुछ ना इसने मिस्टर फैन के डर से ही किया होगा। शाओ शाओ से कहती है कि वो ना मिस्टर लिंचन से बात कर लेगी, अगर वो राजी होंगे तो वो उन्हें ट्रांसफर कर देगी। फिर निंग लिंचन से बोलता है कि तुम तो बड़े लवी डवी बन के रहते थे शाओ शाओ के साथ और अब ना अलग अलग रहने लगे हो, क्या ब्रेकअप कर लिया है तुमने? लिंचन कहता है हम डेट ही नहीं कर रहे थे। निंग कहता है कि चल झूठे, मैंने सब देखा था उस दिन टी रूम में तुम ना उसे किस कर रहे थे। लिंचन के देखने पे निंग कहता है कि मैं ना देखना नहीं चाहता था, वो तो गलती से मैंने देख लिया। निंग कहता है मैंने नहीं सोचा था कि तू ऐसा बंदा होगा जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से दूर भागेगा। फिर लिंचन उससे कहता है कि वो ऐसा बंदा नहीं है कि उसे कन्फेस नहीं करना चाहता है, वो भी उसे कन्फेस करना चाहता है, लेकिन उसे पता नहीं कि वो उसे कन्फेस कैसे करे। फिर वो ना उसे शाओ शाओ का आर्टिकल दिखाता है जिसमें शाओ शाओ ने ना कन्फेशन की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस बताई थी। फिर निंग कहता है कि चल मैं तुझे ना एक मौका देता हूँ शाओ शाओ के साथ अकेले में बात करने का, मैं ना लुलू की जो कॉमिक इतनी ज्यादा फेमस हुई है उसकी ना पार्टी देने वाला हूँ मेरे घर पे, तो लुलू शाओ शाओ तू और मैं ना उस पार्टी में होंगे। तो यहाँ पे लिंचन बोलता है ये मौका मेरे लिए है या फिर तेरे लिए है। फिर आगे दिखाया जाता है कि शाओ शाओ ना ठंडे पानी से दवाई ले रही होती है, तो लिंचन आ करके ना उसको गर्म पानी देता है, लेकिन शाओ शाओ तो लिंचन से बात ही नहीं कर रही होती है। फिर आगे दिखाया जाता है कि लिंचन जा करके ना शाओ शाओ के लिए खाना लेके आता है, शाओ कहती है कि उसे नहीं खाना है। लिंचन कहता है चुपचाप खा लो वरना तुम्हारे पेट में दर्द हो जाएगा। फिर शाओ शाओ ना लिंचन को सुनडोंग के केस की सारी डिटेल्स देने लगती है। वो कहती है कि वो चाहता है कि वो तुमसे काउंसलिंग कराए। वो बताती है कि जो सुनडोंग है ना उसकी हालत खराब होती जा रही है क्योंकि उसकी ना सेल्स ज़्यादा अच्छी नहीं हो रही हैं, तो वो डिप्रेशन में चला गया है एंड अब तो उसे सुसाइडल थॉट्स भी आने लगे हैं। शाओ शाओ का मूड खराब देखते हुए लिंचन उससे कहता है कि चलो टॉपिक चेंज करते हैं। वो कहता है कि निंग ना लुलू की कॉमिक की सक्सेस की पार्टी देने वाला है। शाओ शाओ पूछती है कि निंग ऐसा क्यों करेगा। लिंचन बोलता है कि वो इसलिए करेगा क्योंकि वो उसका बहुत बड़ा वाला फ़ैन जो है। तो शाओ शाओ कहती है कि लास्ट टाइम मैं ना हॉट पॉट की पार्टी में नहीं आई थी और तुम लोगों ने बहुत अच्छी अच्छी वाइन पी थी, तो मुझे भी वाइन पीनी है। फिर लिंचन शाओ शाओ से कहता है कि नहीं भाई तुम वाइन नहीं पी सकती हो क्योंकि तुम पीने के बाद सब कुछ भूल जाती हो। इन सबको ना पार्टी में दिखाया जाता है जहाँ पे शाओ शाओ ड्रिंक करने लगती है तो लिंचन उसे रोक के कहता है कि बिल्कुल मत पियो, तुम्हारे पेट में दर्द हो जाएगा। फिर इधर लुलू ना फ्रिज से ड्रिंक लेने के लिए जाती है तो वो फ्रिज पे ना वैसी ही इमोजी देख लेती है जैसी कोई उसको लैंप पे बनी हुई मिली थी और वो समझ जाती है कि उसे ना वो लैम्प निंग नहीं दिया था। फिर लुलू ना निंग की हेल्प करने लगती है काम करने में और निंग भी इन लोगों से कहता है कि तुम लोग जाओ मैं ना काम कर लूंगा यहाँ पे, और लुलू भी तो है मेरी मदद करने के लिए। अब समझ में ये नहीं आता कि लिंचन निंग को अपॉर्चुनिटी दे रहा था या फिर निंग लिंचन को। लुलू और निंग ना यहाँ पे बर्तन साफ करने लगते हैं तो यहाँ पे जब लुलू उससे प्लेट ले रही होती है तो गलती से निंग का हाथ ना लुलू के हाथ पे टच हो जाता है जिससे वो प्लेट उससे गिर जाती है और लुलू काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है। शायद लुलू को ना टच से प्रॉब्लम है और ये वाली बात निंग भी समझ जाता है। फिर लुलू यहाँ से चली जाती है। फिर लिंचन और शाओ शाओ जब वापस जा रहे होते हैं तो एक फ्लावर बेचने वाली आंटी लिंचन से कहती है कि तुम ये फ्लावर ना अपनी गर्लफ्रेंड के लिए खरीद लो। लिंचन फ्लावर खरीदने के लिए जा ही रहा होता है कि शाओ शाओ बोलती है कि मैं इसकी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ। फिर लिंचन भी बोल देता है कि हाँ ये मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है। फिर तो शाओ शाओ गुस्सा होकर के वहाँ से जाने लगती है। उसके बाद ना लिंचन सोचता है कि पता नहीं उसने क्या कह दिया। फिर वो ना आंटी से ना सारे फ्लावर खरीदने लगता है और कहता है कि भले ही अगर वो मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है अभी, पर कुछ दिन में वो मेरी गर्लफ्रेंड बन जाएगी। अभी नेक्स्ट डे ना शाओ शाओ अपनी फिंगर में ना रिंग पहन के आती है। लिंचन कुछ समझ नहीं पाता, लेकिन जब शाओ शाओ वहाँ से जाने लगती है तो लिंचन पीछे से उससे रोक के कहता है क्या मेरे साथ खाने पे चलोगी। अब शाओ शाओ पीछे मुड़ के कहती है कि वो आज बिल्कुल भी फ्री नहीं है। तो यहाँ पे लिंचन तो बात ही बदल देता है और कहता है कि वो तो निंग से पूछ रहा था खाने पे जाने की। अब तो शाओ शाओ को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और वो कहती है कि वो ना आज दोपहर में बिल्कुल भी फ्री नहीं है, तो तुम ना मेरे को याद भी मत करना। अब शाओ शाओ के जाने के बाद ना निंग लिंचन को समझाने लगता है कि शाओ शाओ आज रिंग पहन के आई थी एंड वो कभी भी रिंग नहीं पहन के आती है, वो तुझे साफ साफ कहना चाहती है कि तू उसे कन्फेस कर दे। लिंचन कहता है कि हम लोगों को ना पर्सनल बात नहीं करनी चाहिए। फिर निंग कहता है लेकिन वो तो पर्सनल बात करेगा और वो भी लुलू के बारे में। उसे कल पता चला है कि लुलू को ना टच से प्रॉब्लम है। फिर इधर लुलू को दिखाया जाता है जो कि सपने में ना आज भी उस डब्लू को देख रही होती है एंड काफ़ी ज़्यादा डरी हुई होती है। उसके गेट पे नॉक होती है तो वो जाकर के जब गेट खोलती है तो वहाँ पे शाओ शाओ होती है। शाओ शाओ से बोलती है कि तूने इतनी देर से गेट क्यों खोला।
लुलु कुछ जवाब नहीं देती, वो अंदर जा करके ना अपनी स्लीपिंग पिल्स छुपाने लगती है। शाओ शाओ देख लेती है और कहती है कि तू अभी भी स्लीपिंग पिल्स ले रही है। लुलु शाओ शाओ को सब कुछ बता देती है कि अभी भी ना उस डब्लू की यादें उसका पीछा नहीं छोड़ रही हैं एंड वो अभी भी किसी भी न्यू रिलेशनशिप में जाने से डरती है। शाओ शाओ लुलु को शांत कराती है और कहती है कि सारे लड़के ना उस डब्लू की तरह नहीं होते हैं। फिर शाओ शाओ ना निंग के पास जाती है उसकी हेल्प लेने के लिए। वो जैसे ही इस केस के बारे में बताती है, निंग तो समझ जाता है कि ये लुलु की बात कर रही है। फिर शाओ शाओ उससे कहती है कि तुम ना लुलु की काउंसलिंग करो। फिर निंग कहता है कि तुम्हें तो पता है ना कि हम लोग जिससे इमोशनली कनेक्ट होते हैं उसकी काउंसलिंग नहीं करते हैं। तो यहाँ पे शाओ शाओ बोलती है कि हाँ मुझे पता है, लेकिन लुलु से इसका क्या मैटर। फिर निंग उसे हंस के देखने लगता है। तो यहाँ पे शाओ शाओ समझ जाती है कि ये ना लुलु को पसंद करता है। फिर निंग ना शाओ शाओ से कहता है कि तुम और लिंचन ही ना लुलु की मदद करने वाले हो। वो यहाँ पे शाओ शाओ को दो मूवी की टिकट देता है और कहता है कि तुम ये मूवी देखो तो तुम्हें पता चल जाएगा कि लुलु को प्रॉब्लम क्या है और उसे सॉल्व कैसे करना है। शाओ शाओ कहती है ये तो दो टिकट हैं। तो यहाँ पे निंग बोलता है कि तुम ये मूवी ना लिंचन के साथ देखने वाली हो क्योंकि लिंचन भी इस केस में तुम्हारी हेल्प करने वाला है। फिर इधर लिंचन को दिखाया जाता है जो कि मूवी देखने के लिए जा रहा होता है, लेकिन रास्ते में उसे कॉल आता है उसकी मॉम के हॉस्पिटल से कि वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हो गई है। फिर तो लिंचन ना हॉस्पिटल जाने लगता है और इधर शाओ शाओ लिंचन को कॉल भी कर रही होती है, लेकिन लिंचन का फोन भी ना रास्ते में ही गिर गया होता है। बेचारी शाओ शाओ इधर अकेले ही खड़ी होती है। इधर मिस्टर फैन को दिखाया जाता है जो कि उसी मिस्टीरियस रूम में जाते हैं जहाँ पे शाओ शाओ और लिंचन की काफी सारी फोटोज लगी हुई थी। ये फोन में ला करके ना बात करने लगते हैं उसी सस्पिशियस पर्सन से जो कि कोई और नहीं हुआंग है। हुआंग इनसे कहता है कि उसने ना हॉस्पिटल में अपना काम कंप्लीट कर दिया है और लिंचन को संभाल लिया है। अब तुम्हें ना शाओ शाओ को संभालना है और ध्यान रखना तुम शाओ शाओ के प्यार में ना फंस जाओ क्योंकि शाओ शाओ हमारे प्लान का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। मिस्टर फैन के एक्सप्रेशन से तो ऐसे लग रहा है कि वो शाओ शाओ के प्यार में ऑलरेडी पड़ चुके हैं। इधर शाओ शाओ को दिखाया जाता है जो कि लिंचन का इंतजार करते करते ना विशिंग बॉल्स निकाल रही होती है और इतनी देर में ना मिस्टर फैन वहाँ पे आ जाते हैं। और इसी के साथ हमारे ये वाले पार्ट की Explanation यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।